आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, sequence of tenses के बारे में जब हम एक sentence form कर रहे होंगे, तो उसमें जब एक principal clause हो और एक साथ में subordinate clause हो ध्यान दो, मैं यह नहीं बोल रही हूँ कि coordinate clause coordinate clause की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है subordinate clause, यानि की जिसको हम बोलते हैं, dependent clause भी बोलते हैं तो जब हमारा जो principal clause, यानि की main clause का जो tense होगा उसका जो verb का tense होगा, जो हमको वक्त बताता है, time बताता है अगर वो present में है, past में है, future में है तो in that case, हमारा जो subordinate clause है, उसका जो tense है, वो कौन सा होगा वो rule जानेंगे, वो तरीके जानेंगे, समझने के, और कैसे हम correct तरीके से sentence को form करें कि हमारा जो sentence है, वो grammatically correct हो, वो हम इस वीडियो में आज जान लेंगे छोटी सी वीडियो है, बहुत ही अच्छी और interesting वीडियो है, तो वीडियो पूरा देखना, ठीक है पसंद है तो like भी ज़रूर कर देना, और जो हमारा sequence of tenses होता है, basically जाधा तर primarily apply कौन-कौन से clauses के उपर होता है, adverb clause of purpose and clause of, जो noun के clauses होते हैं, इसके उपर ही जाधा तर sequence of tense आपको ध्यान देके use करने की ज़रूरत पड़ेगी जो हमारा adverb clause of purpose होता है, आप जाधा तर कैसे पहचान सकते हैं, कि जैसे वो so that से या फिलेस्ट से, in order, that, या फिर सिर्फ that से भी आप start होता हुआ जाधा तर देखेंगे, जब हमारा adverb clause of purpose है, और जो noun clause है वो तो आपको मालूम ही अगर जो आप लोग मेरी वीडियोस अलड़ी follow कर रहें, तो मैंने सारे वीडियोस बहुत ही detail में line से बना के रखें, ताकि आपका कोई भी grammar का concept छूट ना जाए, तो उसका जो playlist भी है, वो भी मैंने line से दिया हो, तो ये भी वीडियो अलड़ी बनाया हुआ है, कि round clause क्या होते है, adverb clause क्या होते है, और वो आप एक बार देख सकते हैं, आपको description में link भी मिल जाएगा वीडियो का अगर आप चैनल पे नए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, support करिए मुझे ताकि मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो, important वीडियो बनाते रहूं, also you can continue improving your English हर दिन बिना actually putting any hard work, चले start करते हैं, तो सबसे पहले जो हमारा principal clause अगर past में है, तो यह तो आपको मालूमी है, ends कितने type के होते हैं, या तो वो present होगा, है न, य या तो past होगा, और या तो वो होगा future, तो सबसे पहले हम बात करें, जब हमारा principal clause है, यानि कि हमारा main clause है, अगर वो past tense में है, तो उस वक्त हमारा subordinate clause है, यानि कि dependent clause, dependent clause है, वो भी past tense में ही होगा, यानि कि past tense के बारे में, अगर जब हमारा main clause बात करा है, तो उस वक्त हमारा dependent clause भी क्या करेगा past tense में ही बात करेगा for example they found out that it was her fault तो हमारा जो यहाँ पर जो main clause है principal clause क्या है they found out तो हमारा जो subordinate clause है वो that से start हो रहा है यह identifiers मैंने अल्री बताय हुए है previous videos में कि आप कैसे identify करेंगे कि कौन सा clause है यह adverb clause है noun clause it was found out that it was her fault it was found out हमारा जो verb का कौन सा tense है principal clause में principal clause है और यह past tense में है तो हमारा जो subordinate clause है dependent clause है उसका भी जो verb होगा वो कौन से tense में होगा past tense में एक और example देख लेते हैं she replied that it would, he would come तो हमारा यहाँ पर क्या है she replied उसने क्या reply किया past tense में है that he would again past यहाँ पर दिखाई दे रहा आपको तो जब भी हमारा principal clause past tense में होगा तो हमारा subordinate clause का जो verb है वो भी past में होगा दो तरीके के exception होते हैं exception का मतलब जब हमारा principal जो clause है अगर वो past में है तो subordinate clause past के इलावा और कुछ भी हो सकता है तो उसके दो exception है कब-कब past के इलावा कोई और tense में हो सकता है जब principal clause जो past tense में है अगर it may be it can be followed by which tense present tense कब होगा ऐसा जब हम जो हमारा subordinate clause एक universal truth मतलब एक universal सचाई जो की सच है सबको पता है और वो fact है जब हम उस universal truth को express कर रहे होंगे कि इसमें subordinate clause में उस वक्त हमारा जो principal clause में past tense होगते हुए भी हमारा जो subordinate clause है वो present tense को use करेगा कैसे करेगा example में बताते हूँ आपको my mother said that यहां पे क्या है past है है न तो यह exception है कि जब हमारा जो past tense में होते हुए भी principal clause हमारा जो subordinate clause है is present tense में क्यों हुआ क्योंकि यह जो हमारा clause वो क्या बता रहा है हमारा subordinate clause एक universal truth बता रहा है कि honesty is the best policy तो उस वक्त यह exception आपको काम में लाना है और जब आप sentences कहीं पढ़ेंगे तो यह आपको गलत sentence नहीं होगा यह एक correct sentence है because it is an exception एक और example देखेंगे Newton discovered that the gravitational force makes apple fall तो Newton ने क्या क्या डिस्कवर्ड किया था past में उसने discover किया था तो यह past tense हो गया क्या discover किया था कि gravitational जो force makes it makes apple fall वो apple को गिराती है तो यहाँ पे कौन सा tense use करा जा रहा है present tense use किया जा रहा है तो past में होते हुए भी principle clause के subordinate clause present में तब होगा जब वो एक universal fact को या truth को बता रहा होगा दूसरा exception क्या है भी subordinate clause अगर then से introduce किया जा रहा है है ना जब उसकी starting जैसे अभी तक तो हमने देखा था कि that आ रहा है so that आ रहा है लेकिन अगर हमारा subordinate clause जिसका principle clause past में है subordinate clause then comparison है ना comparison से introduce हो रहा है उस वक्त even जब भी हमारा past tense में होते हुए भी हमारा जो tense है किसका subordinate clause का वो कोई भी sense में use किया जा सकता है ना वो फिर fix नहीं है कि वो past में होगा वो present में होगा या फिर वो future में होगा वो sense उस sentence का जो sense आप बताना चाहते हैं या फिर एक sentence अलड़ी लिखा हुए तो वो एक context में किस context में लिखा गया है उसको उसी तरीक होगी लेकिन आपको कब पता चलेगा कि ये छूट हमको कब दी गई है ये तब दी जाती है ये छूट हमको तब दी जाती कि हमें अपना tense खुझ चुन ले sentence के sense के हिसाब से उसका क्या मतलब है जो निकालना चाहते है उसके हिसाब से जब वो introduce किया जा रहा है then से ठीक है example म more than I like bikes यहाँ पर past है car को में जाधा पसंद करता था then comparison अगर आ गया तो आप यहाँ पर I like present भी बता सकते है present यूज कर सकते है then it can be a it will be a correct sentence because the sense जो आप बताना चाहते है वो यूज कर सकते है तो यहाँ पर कोई भी पाबंदी नहीं होगी कि कौन सा tense आपको यूज करना है ज we met offer we met oftener then we meet now past में हम जाधा मिलते थे oftener का मतबह जो काफी frequency जो थी जाधा थी then comparison आ गया then we meet now present आ गया अगे यहाँ पर तो again हमारा जो sense हम देना चाहते है कि आज हम कम मिलते हैं compare to पहले हम जाधा मिलते थे तो यह आपको पता चल गया है ना she valued my time more than she values her valued क्या past में उसने मेरा जो time था वो value जाधा किया था compare to what जो value करती उसका time तो अब उसका present tense भी आप use कर सकते हैं और यहाँ पर future भी उसकर सकते हैं और यहाँ पर future भी उसकर सकते हैं depending on the sense क्या sense उस subordinate clause का बन रहा है यहाँ बनाना चाहते हैं I hope I made the point clear अब हम बात कर लेंगे कि देखिए अभी तक तो हमने बात कर रहा था कि हमारा जो principal clause है वो जब हमारा past में होगा तो most of the time हमारा जो subordinate clause है वो किस में होगा past में ही होगा लेकिन दो exception देख लिये थे हमने पहला exception कि वो present tense में होगा जब हमारा वो होगा universal truth लेकिन वो sense के हिसाब से जो कोई भी any tense we can use तो यह हमने किसके लिए देख लिया था जब हमारा present हमारा जो principal clause है प्रिंसिपल clause है वो किसमें हमारा जो main clause है वो किसमें past tense में है अब हम बात कर रहे है present की और future tense की तो past वाला जो पूरा आपको है वो complete समझा गया तो अब हम बात करेंगे जब हमारा जो principal clause है जो main clause है प्रिंसिपल clause है वो जब present में या फिर future tense में होगा तो वो follow किया जा सकता है any tense required by the sense तो इसमें आपको ज़्यादा rule देखने की जरुरत नहीं है तो जो sense में आप बताना चाहते हैं या जो sense में paragraph या context में बताया जारा है उसे इसाब से आप कोई भी tense follow कर सकते हैं, for example I think that she is honest present या future की बात ओरीन I think that she was honest या फिर I think that she will be honest, यहाँ present, past and future आप कुछ भी use कर सकते हैं right but जब भी हम जो हमारा sentence होगा जहाँ पर subordinate clause जो हमारा purpose define कर रहा होगा कौन से time पर जब हमारा जो principal clause है principal clause है main clause यानि की वो हमारा present में या फिर future में future में है उस वक्त जब हमारा subordinate clause जो है dependent clause जो है वो क्या कर रहा है वो एक purpose बता रहा है तो उस वक्त क्या होगा जो verb है वो तो मैंने आपको बता दिया कि principal clause का जो verb होगा present या future में होगा उस वक्त जो subordinate clause का verb है it has to be in which which tense it has to be in present tense ये आपको ध्यान में रखना है I'll repeat once again ताकि कोई भी confusion आपको ना रह जाए तो जब भी हमारा जो principal clause जो है present और future में होगा और वो हमारा subordinate clause ये हमारा purpose किसी भी चीज का purpose बता रहा होगा आप अगर ये बोलेंगे कि माम जो past वाला था इसे previous वाला जो section था वहाँ पे तो purpose हो रहा था purpose define कर रहे थे लेकिन there was no difference लेकिन सरफ ये कहां पे difference आपको देखना है जब हमारा present या फिर future वाला tense use हो रहा है principle clause में है ना तो उस वक्त हम क्या करेंगे subordinate clause में आपको definitely definitely कौन सा tense use कर लेना है present tense use कर लेना for example eat well so that you may keep yourself healthy तो यहाँ पे हम eat well so that हम present की बात कर रहे हैं है ना purpose so that यहाँ पे हमारा जो purpose हमारा adverb clause of purpose है है ना और हमारा जो हमारा जो verb है वो present में है है ना तो यह हमारा जो भी यहाँ पे verb होगा so that you may keep yourself healthy तो यह भी किस में होगा present tense में ही होगा I shall teach him better तो future हो गया यहाँ पे पहले वाले में हमारा present था यहाँ पे future हो गया है ना तो future हो गया so that again हमको दिखाई दे रहा ही एक purpose बता रहा so that he can pass तो again यहाँ पे कौन सा हम tense use करेंगे present tense करेंगे तो पहला हमारा चाहिए present हो चाहिए future हो purpose अगर बता दिया तो वो हमेशा present tense में ही होगा I hope आपको context समझा गया कोई भी query है तो आप comment section में लिख दीजे I'll try to answer you as soon as possible so that's it guys अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और किसी भी तरीके से helpful था आपके कोई भी knowledge में improvement हुई है तो definitely आप भी मेरे लिए helpful हो सकता है just by subscribing the channel also अपने दोस्तों के साथ share करके चलिए वापस से मिलेंगे next video में कुछ नया कुछ exciting and कुछ informative सीखने के लिए till then take care of yourself and bye bye